नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 9 दिसंबर शनिवार दोपहर सवा तीन बजे राजस्थान की पंद्रह बड़ी खबरें। इस न्यूज बुलेटिन के प्रायोजक हैं Vini Vini cake and more. तो सबसे पहले एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। बीजेपी पर बरसे गहलोत, बोले सात दिन से सीएम तय नहीं कर पा रहे। केंद्रीय मंत्री मेघवाल को आंशिक राहत, लेकिन एफआईआर निरस्त करने से हाईकोर्ट का इनकार। पीएम मोदी के उद्घाटन से पहले ही विवादों में आया सूरत डायमंड बोर्स। नई सरकार के शपथ ग्रहण समारोह में शामिल होंगे पीएम मोदी और चंद्रयान तीन की सफलता से विदेशी अंतरिक्ष यात्री भी गदगद। और अब खबरें विस्तार से। राजस्थान के पूर्व मुख्यमंत्री ashok gehlot हार की समीक्षा बैठक में शामिल होने के लिए दिल्ली पहुंच गए हैं। एयरपोर्ट पर मीडिया से बात करते हुए गहलोत ने बीजेपी पर जमकर निशाना साधा और कहा कि विधानसभा के चुनाव में काम पर चर्चा नहीं हुई और बीजेपी वाले बस कन्हैया लाल मर्डर केस पर चर्चा कर रहे हैं। तनाव का माहौल बनाकर ध्रुवीकरण किया, इसलिए भाजपा जीत गई। गहलोत ने कहा कि भाजपा की पोल खुलती जा रही है। सात दिन तक तुम मुख्यमंत्री का चेहरा तक तय नहीं कर पा रहे और बात करते हैं कि हमारी पार्टी में अनुशासन है। राजस्थान में सीएम पद के दावेदार माने जाने वाले केंद्रीय मंत्री अर्जुन राम मेघवाल को राजस्थान हाईकोर्ट से झटका लगा है। राजस्थान हाईकोर्ट जस्टिस प्रवीर भटनागर ने केंद्रीय कानून मंत्री अर्जुन राम मेघवाल की ओर से दायर याचिका को आंशिक रूप से स्वीकार करते हुए पुनः जांच के आदेश को अपास्त कर दिया है, यानी कि निरस्त कर दिया है। इसके साथ ही मामला एसीबी कोर्ट bikaner को सुनवाई के लिए भेज दिया गया। कोर्ट ने एसीबी में दर्ज एफआईआर को निरस्त करने से इनकार कर दिया। उल्लेखनीय है कि विधानसभा के पूर्व स्पीकर कैलाश मेघवाल ने भी कुछ दिनों पहले अर्जुन मेघवाल पर कलेक्टर रहते हुए भ्रष्टाचार के आरोप लगाए थे। सूरत डायमंड बोर्स शुरू होने से पहले ही विवादों में आ गया है। खबर है कि हीरा बोर्स के प्रशासकों ने निर्माण के लिए पाँच सौ अड़तीस करोड़ रुपए का भुगतान नहीं किया है। इस मामले में अब सूरत की जिला अदालत ने हीरा बोर्स के प्रशासकों को 100 करोड़ रुपए की बैंक गारंटी जमा कराने का आदेश दिया है। दरअसल दुनिया के सबसे बड़े कार्यालय भवन के निर्माता पीएसपी लिमिटेड कंपनी को हीरा बोर्स के प्रशंसकों द्वारा निर्माण भुगतान नहीं करने के बाद विवाद का विषय बन गया है। इतना ही नहीं, काम पूरा होने के काफी समय बाद तक पैसों का भुगतान नहीं करने पर कंपनी ने कोर्ट से न्याय की गुहार लगाई है, जिसकी अगली सुनवाई 16 दिसंबर को होगी। बता दें कि सूरत डायमंड बोर्स का 17 दिसंबर को pm narendramodi उद्घाटन करने वाले हैं। राजस्थान में भाजपा मुख्यमंत्री के शपथ ग्रहण समारोह को भव्य रूप देने जा रही है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी समारोह में शिरकत कर सकते हैं। सूत्रों के अनुसार पीएम मोदी राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में मुख्यमंत्री के शपथ ग्रहण समारोह में शिरकत करेंगे। प्रधानमंत्री के साथ साथ केंद्रीय मंत्रिमंडल के सदस्य, कई राज्यों के मुख्यमंत्रियों को भी समारोह में आमंत्रित करने का फैसला किया गया है। इसरो के मून मिशन चंद्रयान तीन की सफलता ने दुनिया भर में झंडे गाड़ दिए हैं। चंद्रयान तीन की सफलता के बाद कई विदेशी वैज्ञानिकों और अंतरिक्ष यात्रियों ने इसकी तारीफ में कसीदे पढ़े हैं। अब स्वीडिश अंतरिक्ष यात्री क्रिस्टर फुगलेसांग ने चंद्रयान तीन की सफलता को अद्भुत और शानदार बताया। उन्होंने कहा कि वो इसी तरह के भारतीय मिशन का इंतजार कर रहे हैं। एक इंटरव्यू में फुगलेसांग ने कहा कि वो गगनयान मिशन के तहत भारतीय अंतरिक्ष यात्रियों को अंतरिक्ष के लिए उड़ान भरते हुए देखना चाहते हैं।
पुलिस भर्ती की निःशुल्क ट्रेनिंग ले रही झांसी की रानी ग्रुप की महिलाओं लड़कियों को शुक्रवार को उदयपुर के अतिरिक्त संभागीय आयुक्त महावीर खराड़ी ने स्पोर्ट्स शूज भेंट किए। ट्रेनर मीनाक्षी गरासिया और डिम्पल मीणा ने बताया कि महावीर खराड़ी को जब इस बात की जानकारी मिली कि उदयपुर में रहकर बांसवाड़ा, डूंगरपुर, सलूम्बर सहित अन्य जगहों से लड़कियां पुलिस भर्ती के लिए प्रशिक्षण ले रही हैं, तो खराड़ी ने संपर्क कर इन सभी 150 महिलाओं को निःशुल्क जूते बांटे। इन महिलाओं में कोई तलाकशुदा है तो कोई विधवा है, साथ ही अधिकांश आर्थिक रूप से कमजोर हैं। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड से संबद्ध स्कूलों में 11 दिसंबर को महाकवि सुब्रमण्यम भारती की जयंती के अवसर पर भारतीय भाषा उत्सव मनाया जाएगा। बोर्ड ने स्कूलों को इस मौके पर विभिन्न गतिविधियों जैसे नुक्कड़ नाटक, जुलूस, गीत, नृत्य, सेमिनार, वाद विवाद प्रतियोगिता और मनोरंजक कार्यक्रम आयोजन के निर्देश दिए हैं। जोधपुर से चलकर भोपाल को जाने वाली जोधपुर भोपाल एक्सप्रेस 9 से 27 दिसंबर तक रद्द रहेगी। जोधपुर मंडल के डेगाना फुलेरा रेल मार्ग पर गोविंदी मारवाड़ फुलेरा रेलवे स्टेशन के बीच रेल दोहरीकरण का कार्य चल रहा है। इसके तहत यहां प्री नॉन व नॉन इंटरलॉकिंग कार्य व फुलेरा जंक्शन में यार्ड रिमॉडलिंग का कार्य किया जाना है। इसके चलते गाड़ी जोधपुर भोपाल एक्सप्रेस जोधपुर से 9 दिसंबर से 27 दिसंबर तक तथा भोपाल से 10 दिसंबर से 28 दिसंबर तक निरस्त रहेगी। वहीं जोधपुर वाराणसी मरुधर एक्सप्रेस बदले मार्ग से चलेगी। देश की सबसे बड़ी इंजीनियरिंग प्रवेश परीक्षा जेईई मेन के आवेदन में हो रही गलतियों में करेक्शन को लेकर कई स्टूडेंट्स परेशान हैं। स्थिति ये हो गई है कि कई विद्यार्थी जेईई मेन जनवरी परीक्षा में शामिल होने से वंचित रह सकते हैं। इस साल जेईई मेन के इतिहास में सर्वाधिक चौदह लाख से अधिक विद्यार्थियों ने आवेदन किया है। करियर काउंसलिंग एक्सपर्ट अमित आहूजा ने बताया कि जेईई मेन आवेदन के दौरान कई चरणों में विद्यार्थियों से शुल्क ले लिया। इसके बाद कन्फेशन पेज भी जारी कर दिया गया है। इससे विद्यार्थियों को ये विश्वास हो गया है कि उसकी आवेदन प्रक्रिया पूरी हो गई है। लेकिन आवेदन की तिथियां निकलने के बाद जब एनटीए ने करेक्शन विंडो ओपन की तो कई विद्यार्थी ऐसे सामने आए जिनके पास कंफर्मेशन पेज होने के बावजूद भी उनका आवेदन शुल्क जमा नहीं हुआ और अब लास्ट डेट निकलने के बाद वो फिर से आवेदन शुल्क जमा भी नहीं कर पा रहे हैं। सीमांत बाड़मेर के लोग राष्ट्र के प्रति हमेशा सजग रहे हैं। जब भी इस देश को जरूरत पड़ी, इस रेगिस्तान की धरती के वीरों ने हमेशा इस राष्ट्र के लिए अपना सर्वोच्च बलिदान दिया है। सेना के साथ साथ यहाँ सजग रहे प्रहरियों ने उन्नीस सौ पैंसठ, उन्नीस सौ इकहत्तर और उन्नीस सौ निन्यानवे के युद्धों में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाकर सेना का सहयोग किया है। ये उद्धार कोणार्क विजय दिवस के उपलक्ष्य में बाड़मेर पहुंची सेना की कार्यालय के स्वागत में आयोजित कार्यक्रम में ब्रिगेडियर विकास बहुगुणा ने व्यक्त किए। एनसीसी अधिकारी कैप्टन आदर्श किशोर और थार के वीर संस्थान के संयोजक रघुवीर सिंह तामलोर ने बताया कि कोणार्क विजय दिवस के उपलक्ष्य में भारतीय सेना की कार रैली का पुष्प वर्षा के साथ स्वागत किया गया। चूरू शहर में सर्दी की रंगत परवान चढ़ने लगी है। उत्तर की ओर से आने वाली सर्द हवाओं ने धोरों में पारे के नीचे की ओर खिसकने की गति बढ़ा दी है। बीते चार दिनों में पारा लगातार ढलान पर है। इससे शहर की रातें सर्द होने लगी हैं। शाम ढलते ही लोग घरों में दुबकने लगे हैं। वहीं शाम को बाजार भी वीरान होने लगे हैं। मौसम केंद्र के अनुसार शुक्रवार को दिन का अधिकतम तापमान चौबीस दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम तापमान छह दशमलव छह डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया।
बारां जिले के अंता में कस्बा बंद को लेकर स्कूल बंद कराने आए समर्थकों के साथ भारत माता की जय बोलने पर एक निजी स्कूल के छात्रों को भारत माता की जय बोलने पर स्कूल प्रबंधन द्वारा सात दिनों के लिए निष्कासित करने का मामला सामने आया है। बता दें कि जयपुर में करनी सेना के राष्ट्रीय अध्यक्ष की हत्या के विरोध में गुरुवार को अंता बंद रखा गया था। ऐसे में स्कूल बंद करवाने समर्थक पहुंचे थे। समर्थकों के साथ स्कूली बच्चों द्वारा भारत माता की जय के नारे लगाने पर स्कूल प्रबंधन द्वारा कुछ बच्चों को स्कूल से निष्कासित कर दिया गया। विधानसभा चुनाव के नतीजे आज छह दिन हो गए हैं। फिलहाल सरकार अस्तित्व में नहीं आई है, लेकिन निर्वाचन विभाग ने अगले साल होने वाले विधानसभा चुनाव की तैयारी शुरू कर दी है। बाड़मेर जिला निर्वाचन विभाग ने चुनाव आयोग के निर्देश पर वोटर लिस्ट में नाम जुड़वाने और संशोधन करने के लिए अभियान 20 दिसंबर से शुरू करने का निर्णय लिया है। एक जनवरी तक मिलने वाले सभी आवेदनों की जांच पड़ताल के बाद छह जनवरी को वोटर लिस्ट का ड्राफ्ट लिस्ट जारी किया जाएगा। वहीं आठ फरवरी को वोटर सूची का अंतिम प्रकाशन किया जाएगा। दौसा जिले में दौसा आगार द्वारा जयपुर आगरा हाईवे पर संचालित सभी बसों के ठहराव के लिए पंडित नवल किशोर शर्मा मेडिकल कॉलेज भांडारेज मोड़ को बस स्टैंड घोषित किया है। दौसा आगार के मुख्य प्रबंधक विश्राम मीणा ने बताया कि इससे लोगों को राहत मिलेगी। राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक एवं जनहितकारी सीमांत संस्था के तत्वाधान में सूक्ष्म उद्यम विकास कार्यक्रम के अंतर्गत जालोर की सायला तहसील के नरसाणा में यानी कि बचे हुए कपड़ों के कतरने से बनने वाले उत्पाद एवं एम्ब्रॉयडरी पर प्रशिक्षण का शुभारंभ जिला विकास प्रबंधक जालौर डॉक्टर दिनेश प्रजापत और लीड बैंक प्रबंधक तेज कुमार जलथुरिया द्वारा किया गया। प्रशिक्षण के शुभारंभ कार्यक्रम के दौरान जिला विकास प्रबंधक डॉक्टर दिनेश प्रजापत ने एप्लिक से बचने वाले विभिन्न उत्पादों पर विस्तृत चर्चा की। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।